जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है डेनिस और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस चैनल पे मैं ज़्यादातर ऑटोमोटिव वीडियोस डालता हूँ और कई कबार ट्रैवल व्लॉग्स वगैरह भी। सो अगर आपको ऐसा कंटेंट पसंद है make sure to the subscribe button, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आप मेरी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस पे सबसे पहले नोटिफिकेशन पा सकें। तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कौन सी कौन सी गाड़ियाँ लॉन्च हो रही है इन India this month. उनमें से एक दो गाड़ी ऐसी है जिनकी नया जनरेशन मॉडल आ रहा है और एक गाड़ी ऐसी है जिसकी अभी तक हमें लॉन्च डेट नहीं पता थी, मगर उस कंपनी ने उस कार को रिवील कर दिया था। So let's begin with today's video. So पहले नंबर पे आती है एमजी की ग्लॉस्टर। जी आपने सही सुना, mggloster अभी थोड़े दिनों पहले ही रिवील हुई थी बाय कंपनी एंड ये लेवल वन Autonomousvehicle रहने वाली है, premiumsuv रहने वाली है, राइवल करेगी इंडेवर और फॉर्च्यूनर को। इसका मैंने कंपैरिजन भी बनाया उन तीनों गाड़ियों का, मतलब कि अगर आपने वो वीडियो देखनी तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर डाल दूंगा। एंड गाइज, इसका जो pricereveal है वो है आठ अक्टूबर को, मतलब कि कल। कल हमें इस कार का प्राइस पता चल जाएगा, मतलब कि ये India में भी लॉन्च हो जाएगी कार। अभी एक्सपेक्टेड pricing तो इसकी मतलब कि चालीस से पचास लाख के बीच में चल रही है, बट मुझे जो लग रहा है वो तीस से चालीस लाख के बीच में इसका pricing रहने वाली है। चार वेरिएंट में अवेलेबल होगी और दो engine option with different, uh, type of tune और two wheel drive and four wheel drive के साथ एक ही ट्रांसमिशन मिलेगी जो है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, एट स्पीड ऑटोमेटिक। दो टाइप की सीटिंग कॉन्फ़िगरेशन मिलेगी, सिक्स सीटर एंड सेवन सीटर। दूसरी गाड़ी जो India में लॉन्च होने वाली है वो भी एक गाड़ी बहुत पहले से बिकती हुई आ रही है, जो है टोयोटा की इनोवा क्रिस्टा। जी हाँ, अब नई रिपोर्ट सामने आती है कि मैंने आपको जैसे अपनी प्रीवियस दो वीडियोस में दिखाया कि कुछ ऐसे दिखने वाली है facelifted model for the Toyota Innova Crysta, जो ट्वेंटी ट्वेंटी मॉडल होने वाली है। उसका जो फ्रंट प्रोफाइल है उसको चेंज कर दिया गया और थोड़े बहुत फीचर मेरे ख्याल से ऐड कर दिए जाएंगे, लाइक थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा और पावर्ड एडजस्टेबल फ्रंट, अ, सीट्स, मतलब कि जो को ड्राइवर सीट भी एंड ड्राइवर सीट भी इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल हो सकती है। अभी कुछ पता नहीं है, but as per this report by Gaddi Vaddi dot com वो कह रहे हैं कि इसका जो India लॉन्च है वो इसी महीने में होने वाला है। हालांकि कोई, अ, डेट पता नहीं है, बट इसकी डिलीवरी स्टार्ट हो जाएंगी from November. Engine option same ही मिलेंगे, बस आपको लुक्स इसमें थोड़ी डिफरेंट देखने को मिल जाएगी। प्राइजेस में भी ज़्यादा हाइक तो नहीं आ सकता इसके। तो गाइस, तीसरे नंबर पे आती है B M W two series Gran Coupe। अभी India में सिर्फ एम टू बिक रही थी, जो एक टू डोर कूप है ऑफ, uh, बी एम डब्ल्यू, और वो एक मतलब कि अराउंड नाइन्टी लैक्स तक की गाड़ी है। बट ये गाड़ी जो है ये थोड़ी सस्ती रहने वाली है क्योंकि ये एक फैमिली फोकस्ड कार है और इसका इंटीरियर भी बहुत फ्रेश है और एक्सटीरियर से भी बहुत फ्रेश है। और आप इमेज वैसे तो देख ही पाएंगे India में स्पाइक करी गई है एंड इंटीरियर की भी आपने देख ही ली होगी। तो जो लेंथ है that is four thousand five hundred twenty six millimetre, so almost around Honda City से थोड़ी सी लंबी बोल सकते हैं। और इसमें पावर ट्रेन हमें टू ट्वेंटी डी और टू ट्वेंटी आई मिल सकती है, मतलब कि टू लीटर का टर्बो डीजल और टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन और एक्सपेक्टेड pricing इसकी अराउंड फोर्टी लैक्स या मतलब कि मतलब कि पैंतीस से चालीस लाख के बीच में हो सकती है फॉर अ सेडान। ये एक टाइप से एंट्री लेवल सेडान रहने वाली है ग्रैंड कूपे, क्योंकि इसके बाद आएगी थ्री सीरीज़ जो इससे थोड़ी और महंगी हो जाती है। So I think it is a good car. So guys now moving on to the fourth vehicle. Fourth vehicle रहती है हमारी Audi की क्यू टू, जो काफ़ी टाइम से मतलब कि रूमर मिल में थी ये लॉन्च होगी India में लॉन्च होगी, बट अब फाइनली ये India में आ रही है। इसी महीने में इसका लॉन्च है। इसका लॉन्च हो सकता है अराउंड the second या थर्ड वीक, अभी कुछ एग्जैक्ट मुझे भी नहीं पता कब लॉन्च डेट है क्योंकि बताया नहीं अभी तक Audi ने। एंड टोकन अमाउंट अगर आप इसको बुक करवाना चाहते हैं तो उसका टोकन अमाउंट है टू लाख रुपीस। आप अपनी स्क्रीन के सामने देख पा रहे होंगे, ये है the Audi Q to, नाम भी क्यू टू है इसका। एंड इसमें हमें वेरिएंट्स जो मिलेंगे that will be standard and premium and premium plus one, premium plus two, तो ऑलमोस्ट फोर वेरिएंट्स हो गए। और फीचर भी इसके अलग-अलग मिलने वाले हैं। एंड इसमें सिर्फ एक इंजन मिलेगा, जैसे कि Audi ने बोला कि हम सिर्फ पेट्रोल इंजन में ही गाड़ियों को बेचेंगे, तो इसमें मिलेगा हमें टू लीटर का T F S I quattro engine जिसकी पावर है one ninety H P at forty two hundred to six thousand R P M, और जो इसकी टॉर्क है that is three hundred twenty newton metres at fifteen hundred to forty one hundred R P M. So guys इसका भी जो प्राइस है वो भी रहने वाला है अराउंड थर्टी फाइव टू फोर्टी लाख के बीच में। सो गाइज आप भी ये सोच रहे होंगे कि जो अभी तक मैंने गाड़ियों का आपको मतलब कि बताया है वो सारे महंगे सेगमेंट में आ रही है, मतलब कि तीस लाख से तो ऊपर के ही सेगमेंट में आ रही, बट एक गाड़ी मैंने आपको बता दी जो मतलब कि बीस चौबीस लाख तक की आती है, जो है इनोवा क्रिस्टा। अब आपके लिए एक और गाड़ी है जो महंगे सेगमेंट में आती है। So moving on to the fifth vehicle. Fifth vehicle रहती है हमारी landroverdefender. इसका जो लॉन्च है India में होने वाला है पंद्रह अक्टूबर को, और इसका जो टॉप मॉडल है वो अराउंड नाइन्टी से वन करोड़ के बीच में कॉस्ट करेगा इन एक्स शोरूम। उसके बाद ऑन रोड pricing तो अलग रहती है। अभी टू डोर मॉडल नहीं आएगा India में, इसका फाइव डोर वर्जन आएगी जो है डिफेंडर वन टेन। और इसका जैसे कि मैंने आपको बताया फिफ्टीन अक्टूबर को लॉन्च है, सो ये India में लैंड होनी शुरू हो गई है। सो ये देखिए शिपमेंट यार्ड में कहीं खड़ी है कार, अब अपने स्क्रीन के सामने इमेज देख पा रहे होंगे। सो जी यहाँ कुछ ऐसी दिखेगी Land Rover Defender. It is a good car and काफ़ी टाइम के बाद landrover इस कार को वापस लाया है। तो वही ऑलमोस्ट तीस साल के बाद ये गाड़ी वापस आई है and I am really excited to see in person अगर मुझे कोई चांस मिलता है इस कार को देखने का। सो, अब पांच गाड़ियां होगी महंगे सेगमेंट की। सो, अब जो छठवीं गाड़ी आती है गाइस वो है Hyundai की थर्ड जनरेशन i20, जो टोटली चेंज रहने वाली है, न्यू जनरेशन मॉडल। उसका India लॉन्च हो सकता है नवंबर में। हालांकि अब ये रिपोर्ट्स By Rush Lane suggest कि इसका जो लॉन्च है हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर या दिवाली से थोड़े दिनों पहले हो सकता है इसका लॉन्च। एंड ये कार टोटली चेंज रहने वाली है, प्रीमियम फीचर्स के साथ ऑफर करी जाएगी with all new interior, all new exterior and तीन इंजन ऑप्शंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, 1.5 litre diesel, 1 litre turbo petrol and 1.2 litre Kappa V T V T petrol engine जो अभी भी हमें इलीट आई ट्वेंटी में देखने को मिलता है। एंड इसी के साथ साथ एक नई रिपोर्ट ये भी सजेस्ट करती है कि इसमें हम टर्बो वेरिएंट के साथ आई एम टी को भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जी हाँ, इसमें हमें इंटेलिजेंट मैनुअल ट्रांसमिशन भी ऑफर करी जा सकती है। And in top end variant sunroof also might be offered, क्योंकि ये मतलब कि स्पाई करी गई थी with sunroof, so maybe that will also be offered. And fully digital instrument cluster, मतलब कि स्पीडोमीटर और टेकोमीटर जो इस कार का होने वाला है वो डिजिटल रहने वाला है। So I am really excited to see this car. मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस कार का रिव्यू मैं आप लोगों के लिए सबसे पहले अपने चैनल पे लेके आऊँ। So guys make sure to the subscribe button and also the notification bell, ताकि आप मेरी आई ट्वेंटी की वीडियो पे या और भी कोई अच्छी सी इंटरेस्टिंग वीडियोस पे सबसे पहले नोटिफिकेशन पा सकें। And guys I will see you soon, till my next video, bye bye.